एक चीज में जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम फेस करते हैं नए एक्टर्स, वो ये कि एक कैरेक्टर कैसे बनाया जाए। आज हम अपनी इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं हूं Amitansh, I am an independent film maker. आप देख रहे हैं मेरा चैनल
Filmy Lalten. तो आइए थोड़ी रोशनी डालते हैं।
दोस्तों, अक्सर एक बात सुनने को मिलती है, नए एक्टर्स जब एक्टिंग के लिए आते हैं तो उन्हें एक चीज समझ में नहीं आती कि एक कैरेक्टर को कैसे बनाया जाए। कैरेक्टर यानी जो उन्हें परफॉर्म करना है, जो स्क्रिप्ट उनके हाथ में आती है वो हर बार कंफर्टेबल जोन के हिसाब से नहीं आती। कई बार बहुत चैलेंजिंग स्क्रिप्ट्स भी आ जाती हैं। तब आपको अपनी छवि से हटके दूसरे की छवि में आना पड़ता है, यानी कि आपको उस कैरेक्टर को बनाना पड़ता है अपने दिमाग से सोच के कि वो चलेगा कैसे, वो बोलेगा कैसे, वो कैसे अपने जेस्चर्स देगा, वो कैसे आ, किसी और से बात करेगा, उसके फेशियल एक्सप्रेशंस क्या रहेंगे। ये सब क्रिएटिविटी के ऊपर डिपेंड करता है। बट कई बार होता है कि हम हैंग हो जाते हैं। हैंग यानी हमारा दिमाग काम नहीं करता और हमें समझ नहीं आता कि इस कैरेक्टर को हम कैसे परफॉर्म करें। उस केस में नए एक्टर्स को क्या करना चाहिए, सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं आपको अपनी इस वीडियो में। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तक सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज। सबसे आसान तरीका जो है वो ये है, आप रोजमर्रा की जिंदगी में जितने भी लोगों को देखते हैं, नए लोगों से आप मिलते हैं, उन सबको नोटिस कीजिए, ऑब्जर्व कीजिए। जो भी करेक्टर बनते हैं वो कोई अपनी क्रिएटिविटी से कोई नया करेक्टर नहीं बनाता। कोई भी एक्टर वो अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में जब किसी से मिलता है, एक्स वाई जेड किसी भी इंसान से, उसकी एक एक आदत वो ऑब्जर्व करता है, एक एक चीज को वो नोटिस करता है। उसके बाद उन सबको मिला के कई बार एक कैरेक्टर बना लेता है। सपोज कोई ऐसे हाथ हिला के चलता है, कोई नॉर्मल चलता है, कोई ज़्यादा जोर से बोलता है, कोई एक्सप्रेशंस के साथ बोलता है, कोई बिना एक्सप्रेशंस के बोलता है। अगर हम अलग अलग कैरेक्टर्स की आदत मिला दें तो कई बार जो कैरेक्टर हमें परफॉर्म करना है हम उसको बना लेते हैं। करना क्या है, उनकी आदत ऑब्जर्व करके अपनी इस हार्ड ड्राइव में यानी कि अपने दिमाग में नोटिस करना है, उनको याद रखना है। बस आपको सही टाइम पे उस मेमोरी को निकालना है अपने दिमाग से जो आपने लोगों को नोटिस कर करके अपने दिमाग में हार्ड ड्राइव में भरी थी। जब आप ऐसा कर लेंगे, जब आप ऐसा करेंगे डेली, आप आ, लोगों को ऑब्जर्व करेंगे और उनकी आदत को नोटिस करेंगे और उनको घर में प्रैक्टिस करके उनको डायलॉग उनके हिसाब से एक कैरेक्टर बनाएंगे, डेली ये प्रैक्टिस करेंगे, तो जब ऑडिशन होगा या जब आपके हाथ में स्क्रिप्ट आएगी, आपके लिए चुटकियों का काम हो जाएगा उस कैरेक्टर को परफॉर्म करना। I hope आप मेरी इस बात को समझ गए होंगे। वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, अपनी क्वेरीज कमेंट में दीजिए, मैं आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर्स दूंगा। आप देख रहे हैं Filmy Lalten. Thank you.